दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से the creative nursing academy के यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों I hope you all are fine. आज मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो लेकर के आया हूँ आपके लिए, जो कि हम बात करेंगे एटी ट्वेंटी को लेकर के। एटी ट्वेंटी को लेकर के सुप्रीम कोर्ट में जो केस था, उसकी हियरिंग जो थी, उसको लेकर के क्या हुआ है, उसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं। तो दोस्तों, वीडियो में आप आखिरी तक बने रहें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर दें, जिससे कि आपको सारी नोटिफिकेशन मिलती रहे। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है, पिछले तीन सालों से हम एटी ट्वेंटी के दंश से परेशान हैं। जितने भी पुरुष nursing officer बनना चाहते हैं, जितने भी मेल nursing officers जो एम्स के अंदर जाना चाहते हैं, उनके लिए बड़ा मुश्किल हो गया है एटी ट्वेंटी आने के बाद एम्स में जॉब लग पाना, और बहुत ज़्यादा कम सीटें हो गई है। जैसे अभी इस एम्स की हम बात करें तो फोर थाउजेंड सीट्स टोटल हैं, तो उसमें से लगभग आठ सौ नौ सौ सीट्स ही हमारे लिए हैं, तो आठ सौ ही हैं वैसे तो एम्स की बात करें तो। तो इतनी कम सीटें होना कंपेरेटिवली हमारे लिए बड़ी बड़ा मुश्किल होता है और बहुत ज़्यादा जो है मार्क्स लाने पड़ते हैं, और अगर कोई अनरिजर्व्ड में है तो उसके लिए तो और भी ज़्यादा मुश्किल यहाँ पर हो जाता है। तो दोस्तों, एटी ट्वेंटी ख़त्म होना चाहिए और सुप्रीम कोर्ट ही शायद हमारी बात को सुने और सुप्रीम कोर्ट ही उसके ऊपर निर्णय ले। तो चलिए बात करते हैं क्या सुप्रीम कोर्ट के केस के ऊपर हुआ है, चलिए देखते हैं। This is Facebook profile of Harish Kumar Kajla ji, AIIMS union nurses union के अध्यक्ष हैं ये। और दोस्तों इन्होंने ही अपडेट दी है eighty twenty gender reservation case update the nineteenth of October उन्नीस दस दो हज़ार बाईस has been scheduled as the next date of hearing, tentative computer generate. यानी कि जो हियरिंग दो तीन दिन पहले थी वो हियरिंग नहीं हो पाई किन्हीं कारणों से, दूसरा केस हो सकता है, ज़्यादा समय लग गया हो, उस वजह से नहीं हो पाई है। तो जल्द ही जो है सुप्रीम कोर्ट अपना निर्णय जो है एटी ट्वेंटी के ऊपर देगा और हम आशा करते हैं कि एटी ट्वेंटी के ऊपर पुरुष अभ्यर्थियों को उससे राहत मिलेगी। सुप्रीम कोर्ट जो है कुछ ना कुछ ऐसा निर्णय हमारे पक्ष में ले जिससे कि जितने भी nursing officers बनना चाहते हैं, जितने मेल nursing officers बनना चाहते हैं, उन सभी को राहत मिले और ये जो है काला कानून समाप्त हो, इसी की हम आशा करते हैं। दोस्तों thank you so much for watching, like the video, share with friends, have a great day.